नमस्कार दोस्तों, Sadhna kitchen Bihari चैनल में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की रेसिपी है सुबह की नाश्ता हो या ब्रेकफास्ट हो या बच्चों का टिफिन हो, कई काम में आने वाली रेसिपी है दोस्तों। इस रेसिपी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, करारा, स्वादिष्ट बना है। गर्मी के लिए स्पेशल है दोस्तों, क्योंकि ये लौकी से बना हुआ रेसिपी है, बहुत ज़्यादा खास है। लेकिन इसको बनाने के बाद खाने का मज़ा ही कुछ और है। इस रेसिपी को ट्राई करना बिल्कुल बनता है। आप लोग बनाइए एक बार इस रेसिपी को, बहुत ज़्यादा खास है दोस्तों, सब लोग पसंद करेंगे आपके घर में। अगर सुबह के भाग दौड़ में इस तरह से बनाएंगे तो सब्जी का ज़रूरत नहीं पड़ेगा कोई भी चटनी के साथ। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चों के टिफ़िन में भी सौ परसेंट सही रहेगा दोस्तों। बच्चे तो बहुत ज़्यादा पसंद किए मेरे घर में, लेकिन आप लोग एक बार बना करके देखिए, बच्चे ज़्यादा पसंद करेंगे और हेल्दी भी है, गर्मी के लिए स्पेशल है। तो चलिए मैं चलती हूँ अब इसको बनाने। वीडियो पे बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे रोज़ का नोटिफिकेशन आप लोग तक जाए और आप लोग हमारी वीडियो को देख पाएँ। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पर वीडियो देखते होंगे दोस्तों या फेसबुक प्रोफाइल पे, तो फॉलो कीजिएगा। इसके लिए लौकी लेना है, लौकी को पहले छिलका उतार के दो पानी से धुलाई कर लेना है दोस्तों। अब देखिए लौकी को मैं छिलका उतार के आधा लौकी लाई हूँ काट करके। एक पूरा लौकी का नहीं बन रहा है क्योंकि हम लोग फैमिली छोटा है, इसलिए आधा लौकी से मैं बनाने वाली हूँ नाश्ता। तो देखिए दोस्तों, सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे रोज़ का नोटिफिकेशन पहुँचे आप लोग तक और आप लोग आसानी से वीडियो देख पाएँ। अब कद्दूकस हो गया है, बारीक वाला साइड से कद्दूकस हुआ है, तो इस तरह से बीज जो लौकी में होगा वो बिल्कुल निकल जाएगा। अगर बारीक वाला कद्दूकस वाला साइड से करेंगे कद्दूकस तो लौकी क्लियर हो जाएगा। इस तरह से देखिए कितना बढ़िया सही तरीका है, और बीज उसका साइड में निकल जाएगा तो उसको आप फेंक सकते हैं। अब ये बहुत बढ़िया क्लियर हो गया है। अब एक प्याज छिलका उतार के इसी तरह से कद्दूकस कर लेना है। सेम उसी तरह से ये भी कद्दूकस हो जाएगा। तब वीडियो पे बने रहिए दोस्तों, एक एक पॉइंट एक एक तरीका को ध्यान से देखिए कि क्यों इतना ज़्यादा ये टेस्टी बना और कौन कौन सा Ingredients इसमें पड़ा है, किस तरीका से बना है। देखिए प्याज भी हो गया है कद्दूकस, लौकी भी हो गया है। अब इसको बढ़िया से साइड करके ले लेना है। एक कप से चावल के आटा, वही कप से बेसन। चावल के आटा और बेसन दोनों एक बराबर माप होना चाहिए। अब नमक स्वाद अनुसार, चिली फ्लेक्स थोड़ा सा, हल्दी पाउडर एक स्पून, golaki jeera powder half spoon, लहसुन पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट है एक स्पून, चाट मसाला एक स्पून के हिसाब से लीजिएगा दोस्तों, और इसमें नींबू का रस लेना है। ये दही के साथ नहीं बनेगा, नींबू के रस लेना है एक स्पून के हिसाब से। अब इसमें डाल देना है बारीक कटिंग करके धनिया का पत्ता। धनिया के पत्ता डाल देने पर फिर उसी कप से, जिस कप से चावल के आटा है और बेसन, एक कप पानी डाल के पहले मिक्स कर लेना है। ज़्यादा नहीं, पहले एक कप पानी डाल के मिक्स कर लेना है दोस्तों, जिससे अंदाज मिले। तो देखिए इस तरह से अब हो गया है। अब इसको फिर देखिएगा कितना पानी और लगेगा और किस तरह से इसमें थिकनेस होना चाहिए। बनाने का सही थिकनेस देख लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, अभी गाढ़ा है, इसमें एक कप पानी और पड़ रहा है। एक कप पानी डालने के बाद अब इसे मिक्स करना है, तब इसको पता चलेगा लुक कैसा लगा, इसका थिकनेस सही है कि नहीं। देखिए इस तरह से होना चाहिए। अब ये सही हो गया है। तो सारा Ingredients का माप आपको बताई ही हूँ, लेकिन पानी दो कप उसी कप से लीजिएगा। तो देखिए इस तरह से हो गया है बैटर तैयार। अब इसमें डालना है इनो। इनो एक स्पून, छोटा स्पून के हिसाब से डालिएगा। और इनो डालना है उस टाइम जब तुरंत का तुरंत बनाना हो आपको तब। तो देखिए अब इनो डालने के बाद में बढ़िया से मिक्स कर लेना है नीचे ऊपर करके। सब जगह इनो बढ़िया से मिक्स हो जाना चाहिए। देखिए अब बढ़िया फूला फूला सा बैटर लग रहा है। अब इसको चलिए बनाने। चूल्हा ऑन करके तवा बैठाना है दोस्तों। डोसा वाला तवा पे बन रहा है। तो देखिए अब इस पे पहले हल्का हल्का सा तेल लगा लेना है। ज़्यादा तेल वाला ये नाश्ता नहीं है दोस्तों, बिल्कुल कम तेल में नाश्ता बनने वाला है। अब इस तरह से फैला लेना है। ज़्यादा तेल बिल्कुल मत डालिएगा, बिल्कुल कम तेल के साथ ही नाश्ता बनेगा और बहुत ज़्यादा कुरकुरा बनेगा, क्रिस्पी बनेगा। आपको शुरू में मैं दिखाई ही हूँ कितना ज़्यादा एक क्रिस्पी करारा नाश्ता है। तो सेम उसी तरह से बनने वाला है। देखिए इस तरह से बराबर फैला लेना है दोस्तों। बढ़िया से फैला लेने के बाद में हल्का सा तेल ऊपर से छींटा लगाना होगा। फिर इसे पकने देना है एक मिनट तक आराम से, तब इसे फिर पलट देना है। एक मिनट से डेढ़ मिनट तक बढ़िया से पकने देना है। देखिए किस तरह से इसका ऊपर तक लुक दिखने लगा और एकदम से बढ़िया हो गया है, अंदाज मिल जाएगा। तब इस तरह से पलटना होगा, तभी क्रिस्पी भी बनेगा इधर से और टेस्टी भी बनेगा, पका हुआ भी रहेगा दोस्तों। एक से डेढ़ मिनट फर्स्ट बार पलटने में टाइम दीजिएगा। फिर दूस पलट करके दूसरा साइड में हल्का हल्का तेल छींटा लगाना है और फिर इस तरह से दबा दबा करके पका लेना है एक से दो मिनट। फिर उधर साइड में पलट के एक बार और पका लेना है एक मिनट तक। कुल टोटल ये तीन मिनट चार मिनट पकेगा।
चार मिनट तक आराम से पका करके इसे निकालिए, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा दोस्तों। और इसको निकालना तो इजी इतना है तवा से कि आप देख ही रहे हैं वीडियो में। अब फिर हल्का सा तेल के छींटा लगा के दूसरा चांस वाला मैं डाल रही हूँ, देखते जाइए। और इसमें इनो पड़ा है, उससे थोड़ा बीच बीच में जाली भी बन रहा है दोस्तों। इनो डालने के वजह से जाली बन रहा है, जाली में बढ़िया सा तेल एक मतलब छींटा मारने पर एक जॉब करता है, तो हर जगह से क्रिस्पी बनाता है, इसलिए इनो मैं डाली हूँ। इनो आप भी डालिएगा कोशिश करके, छोटा पाउच भी मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। मैं तो इसका डिब्बा रखती हूँ, लेकिन अगर आपके घर में नहीं होगा तो छोटा पाउच इनो वाला मंगा लीजिएगा, जिसको फ्रूट साल्ट बोलते हैं। आ, तो फ्रूट साल्ट इसे डालने पर बढ़िया जाली बनाता है और जाली में तेल बढ़िया सा एक जब करके क्रिस्पी बनाता है नाश्ता को। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से ये भी पक रहा है, इसको भी मैं पलट के दिखाऊंगी। इसको पलटना तो बहुत इजी है, अगर आप लोग को लगता होगा कि तवा में चिपकेगा तो बिल्कुल नहीं चिपकेगा दोस्तों। और ये सुबह के भाग दौड़ में आप लोग झटपट से बना सकते हैं, लेकिन टेस्टी बहुत ज़्यादा ये नाश्ता होता है। तो देखिए इस तरह से निकल गया। तो सेम इसी तरह से सारा नाश्ता पका लेना है दोस्तों। पक जाने के बाद में फिर देखिएगा आगे चल के कि किस तरह से बना और कितना बना। एक CUP chawal ke aata और एक CUP besan में। तो देखिए गर्मा गर्म उस तरह से अगर देंगे चटनी के साथ किसी को भी सुबह में नाश्ता तो बहुत पसंद करेंगे लोग। अब इसका मैं क्रिस्पी का आवाज़ सुना रही हूँ दोस्तों। देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है दोस्तों। आप लोग को मतलब ये नहीं है कि एक लोग पसंद किए और बच्चे नहीं पसंद करेंगे, बच्चे तो बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। थोड़ा अगर तीखा कम बनाएंगे तो, अगर हरा मिर्चा आपको डालने का मन होगा तो डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाली थी, सिर्फ बच्चा के वजह से, बच्चा पसंद नहीं करता इसलिए चिली फ्लेक्स डाली थी, वो दिखता नहीं है, हल्का सा टेस्टी थोड़ा तीखा लगेगा। तो मेरे घर में बच्चे तो साफ करके खाए हैं दोस्तों। और आप लोग बनाइए और बताइएगा कि कैसी लगी ये रेसिपी। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक एक कमेंट कीजिए। आप लोग इसे मीठी चटनी के साथ खाइए, धनिया के चटनी के साथ खाइए। मैं बच्चा के लिए बनाई हूँ तो धनिया के चटनी बच्चे पसंद नहीं करते दोस्तों। कोई भी चटनी आप लोग तीखा पसंद वाले हैं तो तीखा बना करके खाइए। तो ऐसी ऐसी रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद। फिर मैं मिलूँगी अगली दिन नई रेसिपी के साथ। Bye bye.